कढ़ी चावल एक ऐसी डिश है जो सबकी फेवरेट होती है। मुझे ना गर्मा गर्म कढ़ी चावल खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है, इसीलिए आज मैं आपके साथ कढ़ी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज के बाद ये आपकी भी फेवरेट हो जाएगी। तो चलिए फिर देर किस बात की, गर्मा गर्म कढ़ी चावल खाने की तैयारी कर लीजिए। आइए फिर हम मिलकर बनाते हैं ये कढ़ी की डिश। कढ़ी बनाने के लिए हमने सबसे पहले आधा कप बेसन लेना है। बेसन में एक कप पानी मिला देंगे और उसके बाद ऐसे ही इसे हम घोल लेंगे। बेसन को घोलते समय हमने ये ध्यान रखना है कि बेसन की एक भी गुठलियाँ बाकी ना रह जाएं। ये देखिए, बेसन को हमने अच्छे से घोल लिया है। अब इसमें एक कप दही मिला देंगे। बेसन में दही मिलाने के बाद इसे भी अच्छे से घोल लेना है। इस गर्मी के सीज़न में खाने में दही का उपयोग ज़रूर करना चाहिए, इससे हमारी बॉडी और पेट दोनों ठंडा रहता है। ये देखिए, दही और बेसन दोनों अच्छे से घुल गया है। अब इसमें हमने दो कप पानी डाल देना है। पानी को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसे हमने थोड़ी देर साइड में रख देना है। इसी के साथ ही साथ हमने एक छोटी सी कटोरी लेना है। कटोरी में हमने कुछ मसाले डालने हैं। तो मसालों में इसमें हम लेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच सब्जी मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब हमने इन मसालों में आधा कप पानी डाल देना है। मसालों को अच्छे से पानी में मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसे अभी हमने साइड में रख देना है। और इधर हमने एक पैन लेना है जिसमें दो से तीन बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। यहाँ पर गैस की फ्लेम हमने मीडियम पर रखनी है। तेल जैसे ही गर्म हो जाता है हम इसमें डाल देंगे दो तेज़ पत्ता और दो खड़ी लाल मिर्च। साथ ही साथ इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच मेथी दाना और एक चौथाई चम्मच सौंफ। इसे एक बारी चला लेते हैं और हमने गैस की फ्लेम यहाँ पर स्लो पर कर देनी है। इसी के साथ ही साथ इसमें डालेंगे दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च और कुछ करी पत्ते और साथ ही साथ इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच हींग। कढ़ी में हींग ज़रूर डालें, ये पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जैसे ही ये सारे मसाले हल्के सुनहरे हो जाते हैं तो इसमें हम भिगोए हुए मसाले डाल देंगे। मसाले डालने के बाद गैस की फ्लेम को हमने मीडियम पर कर देना है। अब इसे हमने यहाँ पर चला लेना है और मसालों को हम अच्छे से पका लेंगे।
ये देखिए मसाला अच्छे से पक गया है और तेल भी मसालों से ऊपर आने लगा है। तो अब इसमें हम दही और बेसन का घोल डाल देंगे। दही और बेसन का घोल डालने से पहले हमने इसे एक बार चला लेना है, क्योंकि बेसन नीचे बैठ गया होगा, उसे चलाना यहाँ पर बहुत ज़रूरी है। ये घोल डालने से पहले हमने गैस की फ्लेम को स्लो पर कर देना है। दही और बेसन का घोल डालने के बाद इसे हम अच्छे से चला लेंगे। अगर यहाँ पर थोड़ा बहुत पानी कम लगता है तो हम यहाँ पर पानी भी ऐड कर देंगे, एक कप काफ़ी होगा। लीजिए पानी भी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हमने इसमें स्वादानुसार नमक डाल देना है। साथ ही साथ इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी यूँ हाथों से रगड़ कर इसमें डाल देंगे। अब इन चीज़ों को इसमें एक बारी मिक्स कर लेते हैं। गर्मियों के सीज़न में लोग दही के कारण कढ़ी खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं, इसलिए इस गर्मी के सीज़न में आप भी ये कढ़ी ज़रूर बनाएं। अब इस कढ़ी को हमने पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पर यूँ खुला ही चलाते हुए पका लेना है। ये देखिए पाँच मिनट बाद कितनी बढ़िया कढ़ी बनकर तैयार हुई है। हमने इसे बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा नहीं होने देना है, इसे हल्का पतला ही रखना है। तो चलिए फिर कढ़ी तो पक चुकी है। अब हमने गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और इसे हरी धनिया डालकर सर्व कर लेंगे। इस कढ़ी को और भी ज़्यादा सुपर बनाना है तो इसे ऊपर से तड़क देंगे। इस कढ़ी को तड़कने के लिए मैंने यहाँ पर एक तड़का पैन लिया हुआ है। इसमें एक बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। अब इसे हम गैस की फ्लेम पर गरम कर लेंगे। ये देखिए तेल गरम हो गया है। अब इसमें हम आधा चम्मच राई, कुछ करी पत्ते और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अब इस तड़के को हमने कढ़ी के ऊपर यूँ डाल देना है। ये देखिए कढ़ी हमारी बनकर तैयार है। तड़के को इसमें मिक्स कर लेते हैं, ये और भी ज़्यादा डेकोरेटिव लगेगा। अब इसके ऊपर थोड़ा सा और धनिया डाल देते हैं। लीजिए ये कढ़ी परफेक्टली बनकर तैयार है। गर्मा गर्म कढ़ी को गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व करिए। ये जो कॉम्बिनेशन है कढ़ी चावल का, ये आपको बहुत ही पसंद आएगा। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो चलिए अब हमें इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टाटा।